अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, Kuwait Today breaking news में आप सभी लोगों का स्वागत है। Kuwait Today news के तहत आज हम इस वीडियो में जानेंगे इंडिया से कुवैत कैसे जाएं और इंडिया से कुवैत जाने के लिए स्टेज थ्री क्या है और इंडिया से कुवैत आने के लिए किस आधार पर आप आ सकते हैं, इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आपको मिलेगी। इसके अलावा दोस्तों, जिनका वीज़ा एक्सपायर हुआ है, जिनका वीज़ा जो है रद्द कर दिया गया है तेरह मार्च से पहले जिनका इशू हुआ था, वीज़ा से रिलेटेड भी आपको इसमें कुछ गुड न्यूज़ ज़रूर मिल जाएगी। आगे चल करके इसका आपको ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, वीडियो को स्किप मत करिएगा, जल्दबाजी के चक्कर में न रहिएगा। अगर इंडिया से आप कुवैत सही सलामत और सही जानकारी के तहत आना चाहते हैं तो जानकारी होना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कुवैत देश में रोज़ कुछ ना कुछ अपडेट निकल करके सामने आ ही जाती है, इसलिए आपको अपडेट रहना पड़ता है। और आपको हर एक बात से मैं आगाह भी करता चलता हूं कि आपको हर एक जानकारी मिले। थोड़ी आप मेरी बकवास भले सुन सकते हैं, लेकिन नॉलेज आपको पूरी बराबर मिलेगी। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताता चलूं कि अगर आप इंडिया से कुवैत आना चाहते हैं तो आपको जानकारी होगी कि इकतीस देशों पर कुवैत देश ने बैन लगा दिया है, कोई भी फ़्लाइट नहीं जाएगी और ना ही कुवैत देश में आएगी। इसके अलावा आप सभी लोगों को एक अपडेट और पता होगी और मैंने वीडियो में भी अपडेट किया था कि अगर कुवैत देश में आना है तो कुवैत देश ने ये कहा था कि आप चौदह दिन किसी ऐसे गल्फ़ कंट्रीज़ में जा कर के रुकिए जहाँ पे बैन ना लगा हो, और वहाँ पे चौदह दिन रुकने के बाद पीसीआर आप करा करके कुवैत देश में एंट्री कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आज की अपडेट के आधार पर अगर इंडिया से कुवैत आपको आना है तो आपको तीन चरणों में बांट दिया गया है और ये चरण कब स्टार्ट होंगे आगे मैं इसकी भी अपडेट देता रहूँगा। लेकिन हम जानेंगे पहले चरण में इंडिया से कुवैत आने के लिए कौन-कौन लोग आ सकते हैं और कुवैत गवर्नमेंट ने किसको अलाउ किया है आने के लिए पहले चरण में, और फिर दूसरे चरण में कौन लोग आ सकते हैं और फिर तीसरे चरण में कौन लोग आ सकते हैं। चलिए आप जान लेते हैं कि पहले चरण में इंडिया से कुवैत लोग कौन-कौन लोग आ पाएंगे। कुवैत देश ने वैसे कह दिया है कि जिनकी हमको सख्त ज़रूरत है और उनको हम पहले बुलाना चाहेंगे। उन्होंने कहा है कि पहले चरण में डॉक्टर, नर्स, न्यायाधीश, सरकारी अभियोजन कार्यालय के सदस्य और शिक्षक शामिल होंगे। उन्हें प्राप्त करने की तैयारी के लिए विभिन्न मंत्रालयों के आंकड़ों का संग्रह चल रहा है। सूत्रों ने बताया कि आंतरिक मंत्रालय ने विदेश मंत्रालय से प्राप्त एक आधिकारिक पत्र के जवाब में कहा, उसमें उन श्रेणियों को निर्दिष्ट करने का अनुरोध किया गया जिनके पास वैध निवास करने वाले देश में प्रवेश करने की अनुमति है।
इस आधार पर देखा जाए तो पहले चरण में जो लोग आएंगे वो लोग आ पाएंगे जिनके पास वैलिड अकामा यानी कुवैत देश का सिविल आईडी अगर एक्सपायर नहीं हुआ है तो उन्हीं लोग पहले चरण में और दूसरे चरण और तीसरे चरण में भी लोग आ पाएंगे। जिनका अकामा एक्सपायर हो गया है वो लोग नहीं आ पाएंगे। और अगर कुवैत देश में जॉब करते थे आप और इंडिया छुट्टी पर गए थे और आपका अकामा एक्सपायर हो गया है तो अपने आप कफील से बात कर सकते हैं और अकामा रिन्यूअल कराने के बाद आप इन चरणों के तहत आने वाले वक्त में कुवैत देश में एंट्री कर सकते हैं। चलिए अब जान लेते हैं कि दूसरे चरण में कौन लोग आ पाएंगे। दूसरे चरण की मैं बात करूं तो दूसरे चरण के हिसाब से 18 नंबर वीज़ा यानी कि श्योन के जितने भी लोग हैं अगर उनके पास वैलिड सिविल आईडी है तो वो लोग दूसरे चरण में आ पाएंगे इंडिया से कुवैत। जिनकी फैमिली है, जिनके बीवी बाल बच्चे कुवैत देश में हैं और इंडिया गए हुए थे छुट्टी पर, वो सब लौट पाएंगे अगर उनका सिविल आईडी एक्सपायर नहीं हुआ है तो दूसरे चरण में लौट पाएंगे। अब इसके अलावा तीसरे चरण की मैं बात करता हूं। तीसरे चरण में वो सब लोग आएंगे जो कुवैत से इंडिया किसी भी वजह से गए थे या छुट्टी पे गए थे और उनको अपनी जॉब पर लौटना है, तो वो तीसरी स्टेज के आधार पर यानी कि तीसरे चरण में वो कुवैत में एंट्री कर सकते हैं। लेकिन अभी इसकी कोई भी डेट निर्धारित नहीं हुई है कि पहला चरण किस डेट से स्टार्ट होगा और दूसरा चरण कब स्टार्ट होगा। तो ये सब तीन चरणों में नियम बनाए गए हैं। आने वाले वक्त में जैसे ही फ्लाइट शुरू होगी या कुवैत देश जैसे ही फ्लाइट शुरू करेगा तो इंडिया से आप लोग अगर वैलिड अकामा रखें अपने पास और पासपोर्ट ओरिजिनल है तो आप इंडिया से कुवैत आ सकते हैं इन चरणों के हिसाब से। चलिए अब हम जान लेते हैं कि न्यू वीज़ा के तहत गुड न्यूज़ आप लोगों के लिए क्या है। न्यू वीज़ा की जो अपडेट निकल करके आ रही है, जैसे आप सभी लोगों को पता है कि 13 मार्च 2020 से पहले इशू किए गए वीज़े को रद्द कर दिया है, चाहे वो पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, इंडिया कहीं का भी वीज़ा इशू किया गया था वो सब रद्द कर दिया गया है। ऐसी दशा में बहुत से लोगों का नुकसान हुआ है। बहुत से लोग तो गम का मेडिकल वगैरह करा रखे थे, बहुत से लोगों ने तो स्टाम्पिंग वगैरह करा के, बहुत से लोगों ने टिकट भी फाइनल करा करके रख लिया था और उनका सिस्टम नहीं बन पाया, लॉकडाउन की वजह से फ़्लाइट नहीं ले पाए और कुवैत में एंट्री नहीं कर पाए। ऐसी कंडीशन में काफ़ी पैसा उनका नुकसान हुआ है। लेकिन अब यहाँ की गवर्नमेंट ने जो रूल लगा दिया है कि 13 मार्च 2020 से पहले इशू किए गए सारे वीज़े रद्द हैं, तो ऐसी दशा में जो वीज़ा रद्द किया गया था या जिनका वीज़ा एक्सपायर हो गया है, तो ऐसी कंडीशन में जिन कुवैतियों ने वीज़ा को इशू करवाया था यानी कि जो उनको ज़रूरत थी वर्कर की उसके तहत इशू कराया था, तो उन्होंने दोबारा अप्लाई किया है। यानी कि इस बात को रखा है गवर्नमेंट के आगे कि हम जो है अपने कर्मचारियों को दोबारा बुलाने के लिए दूसरा वीज़ा इशू करें और इस तरीके से जिनका भी वीज़ा रद्द हुआ है वो सब उन लोगों का आने वाले वक्त में अपने एजेंट से और जिनसे उन्होंने वीज़ा मंगाया है उनसे कांटेक्ट करिए। आपका इंशाअल्लाह आगे चल कर के आपका वीज़ा दूसरा इशू हो जाएगा और उसके तहत फिर आप जो है कुवैत देश में आने वाले वक्त में इंशाअल्लाह आप ज़रूर एंट्री कर पाएंगे। कुवैत देश की लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि नोटिफिकेशन के ज़रिए से हर एक जानकारी पहुंचेगी आपकी मोबाइल पर सबसे पहले।